हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम पढ़ेंगे एंडोक्राइन सिस्टम और उनकी ग्लैंड्स के बारे में। मैं ANIL KUMAR SHARMA, assistant professor LBS government college Kotputli. Endocrine system के बारे में देखते हैं कि मानव शरीर में आंतरिक एवं बाहरी उद्दीपनों को, सेंसरी इंफॉर्मेशंस को ग्रहण करने तथा उसके अनुसार शरीर की प्रतिक्रिया को संपादित करने के लिए दो प्रकार के तंत्र अर्थात सिस्टम कार्य करते हैं, जिनमें से पहला है नर्वस सिस्टम तथा दूसरा है एंडोक्राइन सिस्टम अर्थात अंतःस्रावी तंत्र। इन दोनों सिस्टम्स को सम्मिलित रूप से न्यूरो एंडोक्राइन सिस्टम भी कहा जाता है। एंडोक्राइन सिस्टम जो है वह शरीर की क्रियाओं को एक विशेष प्रकार के केमिकल के द्वारा रेगुलेट करते हैं, जो कि हार्मोन्स कहलाते हैं। हार्मोन्स को केमिकल मैसेंजर भी कहते हैं। एंडोक्राइन सिस्टम्स के अंतर्गत जो ग्लैंड्स आती हैं उनके द्वारा हार्मोन्स को रिलीज किया जाता है और डायरेक्ट ही ब्लड स्ट्रीम में रिलीज कर दिया जाता है, जहां से ब्लड के द्वारा यह पूरे शरीर में ले जाए जाते हैं। हार्मोन्स का जो रिस्पॉन्स है वह अचानक से लेकर कई दिनों तक या कई कई महीनों बाद तक होता है, अर्थात कई प्रकार से हार्मोन्स का रिस्पॉन्स बॉडी में प्रकट होता रहता है। एंडोक्राइन सिस्टम्स में ग्रंथियां, ग्लैंड्स पाई जाती हैं, जो कि एंडोक्राइन ग्लैंड्स कहलाती हैं, और यह अपने हार्मोन्स को, जो कि इनके द्वारा स्रावित एक विशेष प्रकार का केमिकल होता है, डायरेक्ट ही ब्लड स्ट्रीम में रिलीज कर दिया जाता है। जो एंडोक्राइन ग्लैंड्स हैं यह कॉमनली डक्टलेस ग्लैंड्स अर्थात वाहिका रहित ग्रंथियां भी कहलाती हैं, क्योंकि इन ग्रंथियों में किसी प्रकार की डक्ट्स नहीं पाई जाती, वाहिकाएं नहीं पाई जाती, नलिकाएं नहीं पाई जाती, और यह अपने हार्मोन्स को डायरेक्ट ही ब्लड में रिलीज कर देती हैं। ग्लैंड्स का अगर हम वर्गीकरण देखें तो तीन प्रकार की ग्रंथियां शरीर में पाई जाती हैं, जो कि निम्न प्रकार की हैं: endocrine glands, exocrine glands and heterocrine glands. Exocrine glands वो होती हैं जो कि अपने हार्मोन्स सॉरी अपने स्राव को एक वाहिकाओं के द्वारा, डक्ट्स के द्वारा सिक्रीट करती हैं। अर्थात exocrine glands are glands that secrete their products into ducts. इनके एग्जाम्पल देखें तो स्वीट ग्लैंड्स अर्थात स्वेद ग्रंथियाँ, सलाइवरी ग्लैंड्स लार ग्रंथियाँ, मेमरी ग्लैंड्स स्तन ग्रंथियाँ तथा स्टोमक, लीवर और इंटेस्टाइन में पाई जाने वाली कई प्रकार की पाचक ग्रंथियाँ इसमें सम्मिलित की जाती हैं। एंडोक्राइन ग्लैंड्स की डेफिनेशंस देखें तो glands that secrete their products जो कि हार्मोन्स होते हैं directly into the blood rather than through a duct, अर्थात वह ग्रंथियाँ जो अपने प्रोडक्ट को डायरेक्ट ही ब्लड में रिलीज करती हैं, जिनमें किसी प्रकार की डक्ट नहीं पाई जाती, एंडोक्राइन ग्लैंड्स कहलाती हैं। इनके एग्जाम्पल देखें तो पिट्यूटरी ग्लैंड्स अर्थात पीयूष ग्रंथि, पैंक्रियाज अग्नाशय, thyroid gland, adrenal glands etcetera. तीसरे प्रकार की ग्रंथियाँ हेटेरोक्राइन ग्लैंड्स कहलाती हैं। These are glands that perform both exocrine and endocrine functions, अर्थात ऐसी ग्रंथियाँ जो दोनों ही प्रकार का एक्शन रखती हैं, इनमें इन ग्रंथियों में एक्सोक्राइन और एंडोक्राइन ग्रंथियों दोनों प्रकार के गुण पाए जाते हैं। यह हेटेरोक्राइन ग्लैंड्स कहलाती हैं। एग्जाम्पल देखें तो पेंक्रियाज। अब हम देखते हैं हार्मोन्स के बारे में। Hormones are a chemical substances that are carried by a cell tissue and initiate specific action. अर्थात हार्मोन्स एक विशेष प्रकार का केमिकल पदार्थ होता है जो कि ग्रंथियों के एंडोक्राइन ग्लैंड्स के द्वारा स्रावित किया जाता है और वहाँ से यह ब्लड स्ट्रीम के द्वारा टारगेट टिश्यू तक ले जाया जाता है, जहाँ यह एक विशेष प्रकार का के कार्य को या स्पेसिफिक एक्शन को इनिशिएट करता है।
Hormones can have very powerful effects even when present in very low concentration. अर्थात हार्मोन का जो इफ़ेक्ट है वह काफ़ी शक्तिशाली होता है अगर वह बहुत ही कम मात्रा में लो कंसंट्रेशन में भी उपस्थित हो। There are approximately fifty different hormones products produced in the human body. मानव शरीर में लगभग 50 विशेष प्रकार के हार्मोन्स उत्पादित किए जाते हैं। The specific cells which are affected by a hormone are called target cell. अर्थात हार्मोन के द्वारा जो विशेष प्रकार की कोशिकाएँ या ऊतक शरीर में जिनके ऊपर इनका अफेक्ट इफ़ेक्ट होता है, वह टारगेट सेल्स कहलाती हैं। Hormones influence their target cells by binding to protein और glycoprotein in the cell membrane called receptors. अर्थात हार्मोन्स अपनी टारगेट सेल्स पर जहां इनको एक्शन करना होता है, उनकी सेल मेम्ब्रेन में उपस्थित प्रोटीन या ग्लाइकोप्रोटीन से बाइंड होने के बाद अपना एक्शन या अपना प्रभाव उत्पन्न करते हैं। सेल मेम्ब्रेन में उपस्थित इन प्रोटीन्स या ग्लाइकोप्रोटीन्स जिनसे यह हार्मोन बाइंड होता है, रिसेप्टर्स कहलाते हैं। Endocrine system में हम देखें तो इसमें कई प्रकार की ग्लैंड्स को शामिल किया जाता है जो कि मानव शरीर में पाई जाती हैं। मुख्यतया इनमें pituitary gland, thyroid gland, parathyroid gland, adrenal gland, pancreas, thymus gland इनको शामिल किया जाता है। बल्कि इनके अलावा भी कुछ अन्य प्रकार की ग्रंथियां हैं जो कि एंडोक्राइन इफ़ेक्ट रखती हैं, जैसे कि पीनियल ग्लैंड है, ओवेरी एंड टेस्टिस हैं, एंड डाइजेस्टिव ट्रैक्ट में, पाचन तंत्र में उपस्थित कई अन्य प्रकार की ग्रंथियां हैं जिनसे भी पाचक एंजाइम के साथ साथ कुछ हार्मोन्स भी रिलीज किए जाते हैं आदि शामिल की जाती हैं। सबसे पहले हम पिट्यूटरी ग्लैंड और हाइपोथैलेमस के बारे में देखते हैं। The pituitary gland और hypophysis is attached to the hypothalamus at the base of the brain. अर्थात पिट्यूटरी ग्लैंड या पीयूष ग्रंथि, जिसे हम हाइपोफाइसिस भी कहते हैं, यह मस्तिष्क के अधर भाग में जहां हाइपोथैलेमस उपस्थित होता है, इससे जुड़ी हुई होती है। The hypothalamus is the major integrating link between the nervous and endocrine system. Hypothalamus brain में उपस्थित हाइपोथैलेमस एंडोक्राइन सिस्टम और नर्वस सिस्टम के बीच में, दोनों के बीच में एक इंटीग्रेटिंग लिंक के रूप में कार्य करता है। अर्थात हाइपोथैलेमस जो है, ब्रेन का हाइपोथैलेमस वाला जो पार्ट है, वह नर्वस सिस्टम और एंडोक्राइन सिस्टम दोनों को ही कई प्रकार से कंट्रोल करता है। Although the pituitary gland is sometimes called the master endocrine gland, जो पीयूष ग्रंथि है उसे मास्टर एंडोक्राइन ग्लैंड भी कहा जाता है, क्योंकि यह शरीर में उपस्थित कई अन्य अंतःस्रावी ग्रंथियों के द्वारा रिलीज हार्मोन्स को भी कंट्रोल में करती है। Together the hypothalamus and pituitary gland regulate virtually all aspects of growth, development, metabolism and homeostasis. अर्थात हाइपोथैलेमस और पिट्यूटरी ग्लैंड जो है वह दोनों आपस में मिलकर शरीर की लगभग सभी प्रकार की वृद्धि, विकास और मेटाबॉलिज्म से और तथा समस्थिति की अर्थात होम्योस्टेसिस से रिलेटेड क्रियाओं को रेगुलेट करते हैं। The pituitary gland can be divided into the posterior pituitary and anterior pituitary. Piyush ग्रंथि की संरचना हम देखें तो मोस्टली पीयूष ग्रंथि दो पार्ट में डिवाइड होती है, एंटीरियर पिट्यूटरी अग्र पीयूष पाली तथा पोस्टीरियर पिट्यूटरी या पश्च पीयूष पाली। It is the size of a pea, weight about 500 milligram and consist of two main parts that originate from different types of cells. The anterior pituitary adenohypophysis is an upgrowth of glandular epithelium from the pharynx. अर्थात पीयूष ग्रंथि का जो अग्रपाली वाला भाग है, जो एंटीरियर पिट्यूटरी या एडिनोहाइपोफाइसिस कहलाता है, वह फेरिंग्स की एक अपग्रोथ के रूप में डेवलप होता है। फेरिंग्स से की जो ग्लैंडुलर एपिथेलियम कोशिकाएँ हैं उनकी एक अपग्रोथ के रूप में एंटीरियर पिट्यूटरी डेवलप होता है, जबकि पोस्टीरियर पिट्यूटरी या न्यूरोहाइपोफाइसिस नर्वस टिश्यू, ब्रेन से के जो नर्वस टिश्यू हैं उनसे एक डाउन ग्रोथ, उनकी डाउन ग्रोथ के रूप में डेवलप होता है। There is a network of nerve fibres between the hypothalamus and the posterior pituitary. Piyush ग्रंथि का जो न्यूरोहाइपोफाइसिस पोस्टीरियर पार्ट है वह ब्रेन से एक नर्व फाइबर्स के नेटवर्क नेटवर्क के द्वारा हाइपोथैलेमस से जुड़ा हुआ रहता है।
The influence of the hypothalamus of the pituitary gland, अर्थात पीयूष ग्रंथि पर हाइपोथैलेमस का क्या प्रभाव होता है। The hypothalamus controls release of hormones from both the anterior and posterior pituitary but in different ways. अर्थात हाइपोथैलेमस जो है वह एंटीरियर एंड पोस्टीरियर पिट्यूटरी से रिलीज होने वाले लगभग सभी हार्मोन्स को, उनकी रिलीज को, उनके संश्लेषण को कंट्रोल करता है। डायग्राम में हम देख रहे हैं कि ब्रेन का जो ये मिड पार्ट है, यहाँ पर एक बिल्कुल स्मॉल स्ट्रक्चर के रूप में पिट्यूटरी ग्लैंड पाई जाती है। This is a small structure at the base of the brain which releases a wide variety of hormones that in turn control the activity of the body's other hormone glands. The pituitary gland consist of adenohypophysis, जो कि एंटीरियर लोब भी कहलाता है। It is influenced by hormones which come from the hypothalamus. अर्थात जो पिट्यूरी पिट्यूटरी ग्लैंड का एंटीरियर लोब है, जिसे एडिनोहाइपोफाइसिस भी कहते हैं, इसके द्वारा जो हार्मोन्स रिलीज किए जाते हैं उन पर हाइपोथैलेमस के द्वारा रिलीज किए गए हार्मोन्स का प्रभाव रहता है। एंड न्यूरोहाइपोफाइसिस, जिसे पोस्टीरियर लोब भी कहते हैं, it is influenced by neurons which comes which convey hormones directly from hypothalamic nuclei for storage of posterior lobe. अर्थात पीयूष ग्रंथि का एंटीरियर लोब है, यह अपने हार्मोन को स्वयं को संश्लेषित करता है, लेकिन इनकी रिलीज जो है, इनका जो निष्कासन जो है, वो हाइपोथैलेमस के जो हार्मोन्स है या जो रिलीजिंग फैक्टर है उनके प्रभाव में रहता है। जबकि पीयूष ग्रंथि का जो पोस्टीरियर लोब है, जिसे हम न्यूरोहाइपोफाइसिस भी कहते हैं, इसमें स्वयं के द्वारा हार्मोन का संश्लेषण नहीं किया जाता, बल्कि हाइपोथैलेमस में जो न्यूरोसिक्रेटरी न्यूरॉन्स होते हैं वहाँ से हार्मोन्स संश्लेषित होते हैं, जो कि यहाँ पोस्टीरियर लोब में न्यूरोहाइपोफाइसिस में आकर संश्लेषित किए जाते हैं और यहाँ से रिलीज किए जाते हैं। देखिए, इस डायग्राम में हम देख पा रहे हैं कि जो पिट्यूटरी ग्लैंड है उसका जो एंटीरियर लोब है, यह एंटीरियर लोब में एक वेसल्स का, ब्लड वेसल्स का आपको एक नेटवर्क, मास नेटवर्क दिखाई दे रहा है, जो कि हाइपोथैलेमस से कंटिन्यूटी यह नेटवर्क जुड़ा हुआ है। लेकिन एंटीरियर लोब में जो इसके हार्मोन्स हैं, जैसे कि T S H thyroid stimulating hormone, follicle stimulating hormone, F S H, L H luteinizing hormone, A C T H adrenocorticotrophic hormone, P R L prolactin and G H growth hormone, ये जो हैं पीयूष ग्रंथि के अग्रभाग से एडिनो हाइपोफाइसिस से में ही निर्माण किए जाते हैं, यहीं संश्लेषित होते हैं और यहीं से रिलीज किए जाते हैं। लेकिन इन के रिलीज पर हाइपोथैलेमस से जो इनके जो रिलीजिंग फैक्टर हैं उनका प्रभाव रहता है, जबकि एंटीरियर सॉरी जो पीयूष ग्रंथि का पोस्टीरियर लोब है, न्यूरोहाइपोफाइसिस है, इसकी स्ट्रक्चर को हम ध्यान से देखें तो हाइपोथैलेमस से जो न्यूरोसिक्रेटरी न्यूरॉन्स हैं उनका न्यूक्लियस वाला पार्ट जो हाइपोथैलेमस में स्थापित रहता है, वहाँ पर इन हार्मोन्स का संश्लेषण किया जाता है और वहाँ से इनको न्यूरोहाइपोफाइसिस में स्टोरेज के लिए भेज दिया जाता है और यहाँ इस न्यूरोहाइपोफाइसिस से बाद में ये हार्मोन्स रिलीज होते हैं, जो कि दो प्रकार के हैं, A D H antidiuretic hormones and दूसरा है oxytocin. Okay, thank you students.